आपका स्वागत करता हूँ आपकी अपने चैनल बी एसे ट्रिकी क्लासेस पे आज हम लोग railway group D के exam को ध्यान में रखते हुए railway के exam में बार बार पुछे जाने वाले science के most important सवालों को देखेंगे साथी साथ इन सवालों से जुड़े संभावित प्रस्नों को discuss करेंगे जो आपके exam में पुछे जा सकते हैं आप सभी से request करेंगे कि आप class को अधिक से अधिक share करें ताकि अधिक संख्या में बच्चे class में आकर class का लाग उठा सकें आप सभी से request करेंगे कि आप class में सारे सवालों के answer अवस्य क्या करें और please class को support कीजेगा तो चलिए शुरू करते हैं class और देखते हैं हमारा पहला सवाल निम्नलिखित में से किसके अधिक्तम पैर होते हैं तो answer करें इन में से किसके अधिक्तम पैर होते हैं option A मकड़ी, option B मिली पेड, option C गोजर, option D व्याग्र पतन तो आप सभी जानते हैं मिली पेड यानि सहस्तरपाद का अधिक्तम पैर होता है तो आपका answer क्या होगा? सहस्तरपाद यानि मिली पेड के पास सबसे अधिक्त लेग होते हैं option B मिली पेड के पास अधिक्तम पैर होते हैं याद रखेगा कीटों में कितने पैर होता है? तो कीट का 6 पैर होता है याद रखेगा कीट के पास 6 पैर होता है याद रखेगे अगला सवाल लीमर क्या है? आंसर की जिगा लीमर क्या है? आप्शन A मानव सरीर में एक हड़ी आप्शन B कैंसर के विकास का एक परकार आप्शन C एक साधारन मसीन आप्शन D मेडागासकर में पाया जाने वाला एक जानवर तो लीमर क्या है आपको बताना है तो सही आंसर क्या होगा लीमर मेड़ागासकर में पाया जाने वाला एक जानवर है याद रखेगा लीमर क्या है तो लीमर एक जानवर है जो मेड़ागासकर में पाया जाता है तो आंसर हो गया लीमर मेड़ागासकर में पाया जाने वाला एक जानवर है याद रखेगा अगर आपसे पूछे मेडागासकर कहां इस्थित है तो याद रखना है मेडागासकर हिंद महासागर में इस्थित है तो याद रखेगा मेडागासकर हिंद महासागर में इस्थित है ठीक है और मेडागासकर जो है हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीब है तो ये सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, याद रखेगा हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीब है मेडागासकर, हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीब है मेडागासकर, तो आप अच्छे से लिख लिजेगा कि हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीब है मेडागासकर मेडागासकर हिंद महासागर में इस्थित है मेडागासकर में पाया जाने वाला एक जानवर है लीमर समझ में आए तो लीमर क्या है तो लीमर मेडागासकर में पाया जाने वाला एक जानवर है मेड़ागासकर हिंद महासागर मेच्थित है मेड़ागासकर हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीफ है याद रखेगा तो class को प्लीज आप लोग support करें Class को जोड़े ज़ादा संख्या में class को share करें ताकि ज़ादा बच्चे class में आ सकें अगला सवाल निम्नलखित में से कौन सी प्रकरिया carbon dioxide के वातावरन को हटाती है answer करें which of the following process removes carbon dioxide from the atmosphere इन में से कौन सा प्रकरिया carbon dioxide के वातावरन को हटाता है तो आप जानते हैं carbon dioxide के वातावरन को हटाता है प्रकास translation तो answer क्या होगा option number A चीक है तो याद रखना है कार्बन डियोकसाइट के वातावरन को घटाती है प्रकास संसलेशन की प्रक्रिया प्रकास संसलेशन की प्रक्रिया सुरी के प्रकास, जल, क्लोरोफील और कार्बन डियोकसाइट की उपस्तिती में होता है प्रकास संसलेशन लाल रंग में सबसे अधिक होता है आप जानते हैं अगर आपसे पूछे कि प्रकास संसलेशन सबसे अधिक किस रंग में होता है तो प्रकास संसलेशन सबसे अधिक लाल रंग में होता है याद रखेगा और प्रकास संसलेशन की क्रिया द्वारा कार्बन डैकुसाइट का अवसोशन होता है और ऑक्सीजन का निर्मान होता है ठीक है तो सही आंसर क्या होगे आप्सिन नमबर A क्योंकि प्रकास संसलेशन प्रक्रिया के द्वारा क्या होगा कार्बन डैकुसाइट का अवसोशन पाया जाता है तो आप से पूछेगा क्लोरोफिल में क्या पाया जाता है यानि क्लोरोफिल में कौन सा धातु पाया जाता है तो आप जानती है अंजर करेंगे क्लोरोफिल में कौन सा धातु पाया जाता है तो क्लोरोफिल में मेगनीशियम पाया जाता है याद रखेगा क्लो औरोफिल के अभाव से प्रकास संसलिसन की क्रिया नहीं हो पाती है याद रखेंगे ठीक है तो आपका सही आंसर यहाँ पे क्या होगा तो याद रखना है option number A याद रखेगा बाकि गल्वनी करन तो आप जानती है कि धातू के उपर जस्ता का परत चढ़ाये जाता है यानि ल क्रिया को गल्वनाइजेशन कहा जाता है याद रखेगा बाकि बायो डिग्रीडेबल आप जानती है कि बायो डिग्रीडेबल का संब्द परदूशन से होता है बायो डिग्रीडेबल सबस्तांस होता है वो मतलब बोल सकते हैं कि सडगल के आसानी से मिट्टी में मिल जाता है, जैसे हो गया काग aquesta आपका बाइो डीडिजर डीडिडिबल सबस्टान्स हो गया, सबजी बाइो डीडिडिडिबल सबस्टान्स हो गया है न, तो यह सब आप याद रखेगा, तो आंसर अप्शिन नमबर ए चली अगला सवाल देखते हैं, अगला सवाल, निउरोलोजिकल जन्मगत consumers किसके द्वारा फैलता है तो सबसे पहले जिका वायरस आप जानते हैं, बंदर में देखा गया था सबसे पहले जिका वाइरस बंदर में देखा गया था लेकिन याद रखना है इसका सही आंसर आपका क्या होगा मच्छड होगा आंसर क्या होगा मच्छड तो option number B याद रखना है मच्छड याद रखेगा neurological जन्मजात विकारों के कारण कारण रूप में ग्याद जिका वाइरस जो है मच्छड के काटने से होता है तो जिका वाइरस किस से फैलता है तो जिका वाइरस मच्छड के काटने से फैलता है याद रखना है मच्छड से मच्छड के काटने से फैलता है जिका वाइरस याद रखेगा हम नीचे लिख दे रहे तो अगर आपसे पूछे जीका वाइरस फैलता है तो याद रखना है जीका वाइरस फैलता है मच्छड के काटने से ठीक है याद रखना है जीका वाइरस फैलता है मच्छड के काटने से और अगर आपसे पूछेगा कि जीका वाइरस सबसे पहले किस जानवर में पाया गया तो याद रखना है कि जीका वाइरस सबसे पहले बंदर में देखा गया याद रखेगा तो इसको आप याद रखेगा जीका वाइरस के कारण बच्चों में संक्रमी बच्चों में संक्रमन का खत्रा बढ़ जाता है स्वाइन फ्लू आप जानते हैं स्वाइन फ्लू क्या है तो स्वाइन फ्लू वाइरस जनित रोग है याद रखेगा डेंगू जो होता है मच्छड के काटने से होता है ठीक है तो ये भी याद रखना है कि डेंगू म मच्छड के काटने से होता है मलेरिया मादा इनफली मच्छड के काटने से होता है और डेंगु किस मच्छड के काटने से होता है या आप कमेंट कर दिजेगा डेंगु को हड़ी तोर बुखार भी कहा जाता है याद रखेंगे तो डेंगु भी मच्छड के काटने से होता है याद रखेगा ठिक है और डेंगू को हड़ी तोर बुखार कहा जाता है इस चीज को आप याद रखेगा तो सही आंसर क्या हो गया जी का वाइरस मच्छड के काटने से फैलता है option B सही आंसर होगा अगला सवाल ग्लुको मीटर के बारे में निम्निलिखित कतनों में से कौन सा कतन सही है which of the following statements about ग्लुको मीटर is correct ग्लुको मीटर के बारे में कौन सा statement सही है option A यह एक चिकितसक उपकरन है option B यह एक गैर चिकितसक उपकरन है option C इसका उपयोग हवा में oxygen 1 के अस्तर को नापने में क्या जाता है option D इसका उपयोग हवा में nitrogen के अस्तर नापने में क्या जाता है तो ग्लुको मीटर के बारे में कौन सा statement सही है वो आपको बताना है तो याद रखना है यह देख किए आपको समझ में आ रहा होगा चिकित्सक उपकरन है सही है option number A याद रखेगा बाकि सब statement गलत है ये भी गलत है ये भी गलत है और नीचे वाला option भी गलत है तो glukometer क्या है तो glukometer एक चिकित्सक उपकरन है याद रखेगा अब यहाँ से कुछ ही potent सवाल आप याद रख सकते हैं पूछ सकता है chronometer का उपयोग कहा होता है तो आप जानते हैं chronometer का उपयोग कहा होता है बताएंगे chronometer का उपयोग कहा होता है तो chronometer से क्या होता है जलयानों में समय मापा जाता है याद रखेगा जलयानों में समय मापने के लिए जलयानों में समय मापने में यनि समय का पता लगाने में ठीक है जल्यानों में समय का पता लगाने के लिए क्रोनो मीटर का इस्तमाल किया जाता है जल्यानों में समय का पता लगाने के लिए क्रोनो मीटर का इस्तमाल किया जाता है याद रखेंगे अगर आप से पूछेगा फैदो मीटर का इस्तमाल कहा होता है तो आप जानते हैं कि समुद्र की गहराई मापने के लिए फैदो मीटर का इस्तमाल होता है याद रखेगा समुद्र की गहराई मापने के लिए फैदो मीटर का इस्तमाल होता है अगर आप से पूछे मैनो मीटर का उपयोग कहा होता है तो आप जानते हैं गैसों के दाब को मापने के लिए गैसों का दाब मापा जाता है मैनो मीटर द्वारा याद रखेगा गैसों का दाब मापा जाता है मैनो मीटर द्वारा याद रखेगा गैसों का दाब ग्रैवी मीटर का इस्तमाल कहा होता है तो याद रखेगा कि पानी के सतह पर तेल की इस्तिती का पता लगाने के लिए ग्रैवी मीटर का इस्तमाल किया जाता है ठीक है पानी की सतह पर तेल की उपस्थिती important सवाल है पानी की सतह पर तेल की उपस्थिती का पता लगाने में या तेल की उपस्थिती ग्याद करने में ठीक है तो पानी की सतह पर तेल की उपस्थिती का पता लगाने के लिए ग्रेवी मीटर का इस्तमाल किया जाता है याद रखेगा ठीक है और अगर आप से पूछे इस्क्रू गेज का इस्तमाल कहा होता है आप जानते हैं इस्क्रू गेज का इस्तमाल कहा होता है बताएंगे इस्क्रू गेज का इस्तमाल कहा होता है ठीक है तो बारीक तारों के व्यास मापे जाते है screw gauge द्वारा ठीक है तो इतना सवाल यहां से आप याद रखेगा पूस्ता है एक्जाम में तो screw gauge का इस्तमाल बारिक तारों के व्यास मापने के लिए क्या जाता है तो glucometer क्या है तो glucometer एक चिकतसी ये उपकरण है याद रखेगा तो आप सभी से request करेंगे प्लीज आप लोग क्लास को share करें ताकि और बच्चे क्लास में आ सकें अगला सवाल जब मानव सरीर का तापमान सामान्य सारीक तापमान से लगवग 2 से 3.5 फारेनहाइट कम हो जाता है तो इस इस्तिति को क्या कहा जाता है बहुत अच्छा सवाल है जब मानव सरीर का तापमान सामान्य सारीक तापमान से लगवग 2 से 3.5 फारेनहाइट कम हो जाता है तो इस इस्तिति को क्या कहा जाता है तो आंसर करें आप्शन A, बुखार, आप्शन B, हाइपो थर्मिया, आप्शन C, हाइपर थर्मिया, आप्शन D, हाइपर पाइरिक्सिया तो आंसर करें याद रखना है जब मानव सरीर का तापमान सामाने सार्विक तापमान से लगभग 2 से 3.5 डिग्री फारेंहाइट कम हो जाता है तो इस इस्तिती को हाइपर थर्मिया कहते हैं बहुत इंपोर्टेंट सवाल है याद रखना है आंसर क्या होगा हाइपो थर्मिया क्या कहते हैं हाइपो थर्मिया कहा जाता है तो जब मानव सरीर का तापमान सामाने सार्विक तापमान से लगभग 2 से 3.5 फारेंहाइट कम हो जाता है तो इस इस्तिती को हाइपो थर्मिया कहा जाता है याद रखेंगे और इस इस्तिती में मानुष शरीर का क्रियासी उता कम हो जाता है याद रखेंगे चीक है और ताप अगर बढ़ेगा तो उसको कहेंगे हाइपर थर्मिया ठीक है ताप बढ़ेगा तो तो hyper tharmyan चीक है और 98.6 डिग्री फारेंहाईट से अधिक तापमान होता है तो वो बुखार कहलाएगा है नशनी, हमारे सरीर का ओसर तापमान कितना होता है 37 डिग्री सेलसेश 37 डिग्री सेलसेश बराबर होता है 94.6 डिग्री फारेंहाईट या फिर ठीक है तो हाइपो थर्मिया आपका सी आंसर होगा याद रखेंगे अगला सवाल बायो टेकनोलोजी मिन्स जैव परदोगी की का अर्थ क्या होता है तो आंसर करेंगे जैव परदोगी की का अर्थ क्या होता है option A, bacteria का तकनीकी अध्यान, option B, सरीर में रसाइनों का तकनीकी अध्यान, option C, मानव सरीर रचना, विज्यान के छितर में तकनीक का infusion, option D, और दोगिक परिक्रियाओं में सजीवों का उपयोग, तो जैव परदोगी की का तात्परे क्या होता है, यह आपको बताना है तो यहाँ पर सही answer क्या होगा, जैव परदोगी की, बायो टेकनोलोजी का तात्परे है, और दोगिक परिक्रियाओं में सजीवों का उपयोग करना, तो answer क्या होगा, याद रखना है, बायो टेकनोलोजी का अर्थ होता है, और दोगिक परिक्रियाओं में सजीवों का उपयो उर्वर्ता सकती परदान किया जाता है और वर्मी कल्चर में आप जान दें केचुवा जो होता है वो बहुत महत्पुन भूमी का निभाता है केचुवा को किसान का मित्र कहा जाता है केचुवा को किसान का मित्र कहा जाता है और वर्मी कल्चर में केचुवा जो है बहुत जा एवं उनकी कोशिकाओं आदिका प्रयोग करना जैव प्रदोगी की के अंत्रगत, जीवधारियों अत्वा जैविक तंत्रों का उप्योग करते हुए निश्चित उद्देशी की पूर्ती हेतु उत्पाद और परक्रियाओं का विकास किया जाता है जीवों के अन्वानसिक पदाठों, सुक्ष्म जीवों एवं पादकों में किर्तिम परिवर्तन के माध्यम से अधिक से अधिक मानव उप्योगी प्रजातियों एवं जीवों का विकास करना ही जैव प्रदोगी की का मुख्यों उद्देश यह याद रखेंगे तो समझ में आ गया, आंसर क्या हो गया, जैव प्रदोगी की का याद रखेगा तो आंसर हो गया, उप्सन नमबर डी, ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते है अच्छा, इसका यूज भी पूछ सकता है, जैव प्रदोगी की का इस्तमाल कहां कहां होता है तो आप यह सब भी याद रखेए, जैव प्रदोगी की का इस्तमाल कहां कहां होता है, ठीक है अगला सवाल, सामानेता निमनलिखित में से कौन सा कैंसर का कारण नहीं है इन में से कौन कैंसर का साधरन कारण नहीं है, आपको बताना है ठीक है तो अच्छा सवाल है अगर आपको पता है तो आंसर करें इन में से कौन? कैंसर का कारण नहीं है आप्शन A प्रियावर्णिय कारक, आप्शन B अनुवांसिक उत्परिवर्टन, आप्शन C अनुवांसिक संसोधन, आप्शन D ट्रांसमिशन तो आंसर क्या होना चीए? तो आपका सही आंसर होगा सामाने तर ट्रांसमिशन कैंसर का कारण नहीं है याद रखेगा सामाने तर ट्रांसमिशन कैंसर का कारण नहीं है इसका मतलब प्रियावर्णिय कारक से भी कैंसर हो सकता है अनुवानसिक उत्परिवर्थन से कैंसर होता है अनुवानसिक संसोधन से भी कैंसर होता है यानि जीन मुटेशन से कैंसर होता है जैनेटिक मुटेशन से भी कैंसर होता है यानि जैनेटिक मुटेशन और जैनेटिक म पिर्थवी पर आ जाता है जिससे चमड़ा का कैंसर हो सकता है चिक है समझ मैं और कैंसर होता क्या है तो आप जानते हैं कि सेल के ओनियंतरित विर्धी से कैंसर होता है याद रखेगा कोसिकाओं के ओनियंतरित विर्धी से कैंसर होता है चिक है तो इसको आप याद रखेगा अब यहांपे कुछ important सवाल याद रखेगा जैसे आपसे पूー सकता है कि radio सक्रिय समस्थानिक इस्ट्रोंशियम 90 से कौन सा बिमारी हो सकता है थिक्षे आप बताएका इस्ट्रोंशियम 90 से कौन सा बिमारी हो सकता है याद रखेगा ठीके और आप जानते है पानी में अगर केडमियम मिल जाए अधिक हो जाए तो उससे कौन सा बिमारी होता है बताएंगे पानी में केडमियम के दिखता से कौन सा बिमारी होता है इताई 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 और पानी में पारा के दिखता से कौन सा बिमारी होता है बताएंगे पानी में पारा के दिखता से कौन कौन सा बिमारी होता है तो पानी में केडमियम के अदिक्ता से इताई इताई नामक बिमारी होता है ठीक है पानी में केडमियम के अदिक्ता से इताई इताई बिमारी होता है और पानी में पारा की अदिक्ता से मिनिमाता रोग होता है याद रखेगा चिक है चलिए अगला सवाल देखते हैं तो class को please आप लोग support कीज़े osteoporosis is related to which disease आंसर करेंगे osteoporosis किस रोग से संबंदित है तिकदम आसान सवाल है osteoporosis किस रोग से संबंदित है आपको बताना है तो आप सभी जानते हैं osteoporosis रोग हड़ी से संबंदित है osteoporosis रोग हड़ी से संबंदित है आंसर हो गया option number A और याद रखना है osteoporosis रोग वैसकों को होता है ठीक है किसको होता है वैसकों को होता है याद रखेगा osteoporosis रोग वैसकों को होता है और ओस्टियो प्रोसिस रोग में हड़ी क्या होता है कमजोर हो जाता है याद रखेगा ओस्टियो प्रोसिस बिमारी विटामिन D की कमी से होती है किससे होती है विटामिन D की कमी से ठीक है तो याद रखेगा विटामिन D का रासानिक नाम कलसी फेरॉल होता है और विटामिन D की कमीं से Osteoporosis नामक बिमारी होता है जो वैसकों में होता है और इससे हड़ी कमजोर हो जाता है याद रखेंगे अब जानते हैं vitamin D का रासानिक नाम कलसी फेरॉल है vitamin D का स्रोत क्या है तो आप जानते हैं कि मचली के यकरित तेल से भी vitamin D प्राप्त होता है अंडे अकृत तेल विटामिन D का मुखिस रोथ है याद रखेगा और विटामिन D की कमी से बच्चों में रिकेट्स यानि सूखा रोग होता है याद रखेगा तो ऑस्टियो परोसिस हड़ी से सम्मदिद बिमारी है याद रखेगा अगला सवाल OTC दवा क्रोसीन एक डैस दवा है तो आंसर करेंगे OTC दवा क्रोसीन किस प्रकार की दवा है चीखे OTC दवा क्रोसीन एक डैस दवा है तो याद रखना है OTC दवा क्रोसीन एक डर्द नासक एवं जवर नासक दवा है इसका मतलब है आंसर होगा एनलजेसिक और एंटिपायरेटिक दवा है क्रोसीन तो याद रखेगा OTC दवा क्रोसीन एक एनलजेसिक और एंटिपायरेटिक दवा है तो क्रोसीन किस प्रकार क दवा है याद रखेगा क्रोसीन, दर्द निवारक और जवरनासी दवा है answer option C ठीक है आप जानते हैं कि मानव सरीर का तापमान 37 degree Celsius या 98.6 degree Fahrenheit से या 310 Kelvin से अधिक होने पर हम लोग कहते हैं कि बुखार हो गया है ऐसे मानव के सरीर का तापमान बढ़ने की कारण सेल में पानी की कमी होने लगता है पानी का कमी होने लगता है अगर बुखार ज़ादा हो जाए तो सरीर का जो सेल होता है उसमें पानी का कमी होने लगता है और अगर 102 से 103 Fahrenheit से अधिक अगर बुखार हो जाए तो वेक्ति आप जानते हैं कि वेक्ति का मिर्थिव भी हो सकता है मतलब हमारे सरीर का उसत तापमान 90.6 degree Fahrenheit होता है लेकिन अगर वुखार इतना ज़्यादा हो जाए कि सरीर का तापमान 102 या 103 से ज़्यादा हो जाए 103 Fahrenheit से ज़्यादा हो जाए तो उस situation में मिर्थिव भी हो सकता है ठीक है तो OTC दवा क्रोसीन किस प्रकार का दवा है तो OTC दवा क्रोसीन एनलजेसिक और एंटिपारेटिक दवा है option number C याद रखेगा अगला सवाल Oncology is associated with the treatment of which disease आंसर करेंगे Oncology किस बीमारी के उपचार से जुड़ा है Oncology किस बीमारी के उपचार से जुड़ा है याद रखना है Oncology Cancer बीमारी के उपचार से जुड़ा है answer हो गया option number C Cancer के उपचार को Oncology कहा जाता है तो Cancer बीमारी के उपचार से जुड़ा है Oncology याद रखेगा ठीक है अब यहां से अच्छा सवाल बनता है और भी जैसे आप से पूछ सकता है जान दिजेगा पॉमोलोजी में किसका अधिन क्या जाता है आप जानते हैं पॉमोलोजी में फलों का अधिन पुछेगा पॉमोलोजी में क्या कहा जाता है फल का अधिन फल का अधिन क्या जाता है फलों का अधिन क्या कहलाता है तो याद रखना है फलों का अधिन कहलाता है पॉमोलोजी फलों का अधिन कहलाता है दात का अध्यन को क्या कहते हैं आप जानते है दात का अध्यन को क्या कहा जाता है तो बताएंगे दात का अध्यन क्या कहलाता है तो याद रखेगा दात का अध्यन ओडोन्टोलोजी कहलाता है क्या कहलाता है ओडोन्टोलोजी दात का अध्यन ओडोन्टोलोजी कहलाता है या सróलगातो आफिन क्या जाता है ओन्कोलोजी अलग है ठीक है फिर से बता देते हैं ओन्कोलोजी पुछेगा तो अलग है ओन्कोलोजी मतलब Venec का अध्यन है da Media on설imana में हो गया cancer गान के उपचार से संबधी होता ये ओन्कोलोजी cancer का उपचार ठीक है cancer का उपचार हो गया oncology लेकिन आपको बोल रहे है oncology कौन सा है oncology तो oncology क्या होता है ये आपको बताना है ठीक है तो बताइए oncology क्या होता है तो याद रखेगा oncology में cancer बिमारी के उपचार का अध्यन क्या जाता है लेकिन कौनको लोजी में क्या होता है मुलस्का विज्ञान का अध्यन होता है यहीं संख विज्ञान का अध्यन होता है कौनको लोजी यह भी लिख लिजेगा important सवाल है संख विज्ञान का अध्यन नहीं तो क्या होगा एक्जाम में गलती हो सकता है संख विज्यान का अध्यन याद रखेगा संख विज्यान का अध्यन यनि इसको हम लोग बोल सकते हैं संख विज्यान का अध्यन बोलिए या फिर इसको हम लोग बोल सकते हैं ठीक है क्या बोल सकते हैं तो याद रखना है मुलस्का का अध्यान, study of मुलस्का ठीक है, मुलस्का विज्यान कह सकते हैं, तो कुलमिला के याद रखना है, मुलस्का विज्यान कहते हैं इसको, या फिर संख विज्यान का अध्यान कहते हैं, ठीक है, तो कॉनकोलोजी का मतलब हो गया, संख विज्यान अगला सवाल विटामिन D is highest in डैस में विटामिन D सबसे ज़्यादा पाया जाता है तो आंसर करें इन में से किस में विटामिन D सबसे ज़्यादा पाया जाता है तो बहुत अच्छा सवाल है अगर पता है तो आंसर करें इनमें से किस में विटामिन D सबसे ज़्यादा पाया जाता है तो आपका आंसर क्या होना चाहिए तो आपसन नमबर C आपका से आंसर होगा कौड लिवर ओई यानि मचली का तेल याद रखेगा कौड लिवर ओई मचली के तेल में सबसे अधिक विटामिन D होता है तो याद रखेगा कौड लिवर ओई इंपोर्टेंट सवाल है कौर्ड लिवर पाईल यहीं मचली के तेल में विटामिन D सबसे अधिक होता है आंसर हो गया option number C विटामिन D सुबह में सुरी के प्रकास में भी पाया जाता है विटामिन D की कमी से रिकेट्स या सुखा रोग होता है विटामिन D से हड़ी मजबूत होती है याद रखेगा और सुरज मुखी तेल में कॉलेस्टरॉल की मातरा कम होती है इसमें क्या होता है कॉलेस्टरॉल का मातरा कम होता है याद रखेगा ये भी important सवाल है कॉलिस्ट्रॉल की कमी होती है किसमें कॉलिस्ट्रॉल की मात्रा कम होती है सुरजमुखी के तेल में ठीक है कॉलिस्ट्रॉल की मात्रा कम होती है सुरजमुखी तेल में याद रखेंगी ठीक है अगला सवाल भारत में मवेशी रोग निगरानी एवं पुर्वानुमान परणाली का नाम क्या है तो आंसर करें Name of the cattle disease surveillance and forecasting system of India भारत में मवेशी रोग निगरानी एवं पुर्वानुमान परणाली का नाम क्या है Option A, cattle safety laboratory, Option B, animal safety laboratory, Option C, biosafety laboratory, Option D, cattle monitoring laboratory तो आंसर कीजिए, कौन सा आंसर आपको लग रहा है सही होगा भारत में मवेशी रोग निगरानी एवं पुर्वानुमान परणाली का नाम क्या है तो याद रखना है Biosafety Laboratory, आंसर होगा Option C तो भारत में मवेशी रोग निगरानी एवं पुर्वानुमान परणाली का नाम है Biosafety Laboratory याद रखेगा Option C ठीक है और आप जानते हैं कि भारत में उत्तम नसल के पसू की कमी है भारत विस्व में सबसे अधिक पसू वाला देश है ये तो सब जानते हैं कि विस्व में सबसे अधिक पसू वाला देश कौन सा है तो विस्व में सबसे अधिक पसू वाला देश है भारत लेकिन भारत में उत्तम नसल के पसू की कमी है याद रखेगा ठीक है तो यहाँ पर आंसर क्या हो गया भारत की मवेशी रोग निगरानी एवं पुर्वानवान परनाली का नाम बायो सैफ्टी लेबोरेट्री है option C अगला सवाल पादप विज्ञान में किसका अध्यन क्या जाता है तो आंसर कीजेगा पादप विज्ञान के तहट किसका अध्यन क्या जाता है बहुत ही आसान सवाल है प्लांट विज्ञान के तहट किसका अध्यन क्या जाता है फाइटोलोजी के तहट किसका अध्यन क्या जाता है तो आप जानते हैं पादप विज्ञान के तहट पादप विज्ञान के तहट पौदों का अध्यन क्या जाता है तो आपका अंसर हो गया option number B plants का अधिन क्या जाता है आप जानते हैं कि अरस्तु ने सभी जीवों को जन्तु समूँ एवं वनस्पती समूँ में विभाजित किया आप जानते हैं अरस्तु को जीव विग्यान का जनक कहा जाता है अरस्तु को जीव विग्यान का जनक कहा जाता है ठीक है तो पादफ विग्यान में पौधों का धिन क्या जाता है option number B अब यहां से कुछ important सवाल आप याद रखे जो आपके exam में पूछ सकता है ठीक है आपसे पूछ सकता है थियो फ्रेस्टस को क्या कहा जाता है अब जानते हैं थियो फ्रेस्टस को क्या कहा जाता है बताएंगे Theophrastus को क्या कहा जाता है वनस्पती विज्यान का जनक कहा जाता है Theophrastus को ठीक है तो याद रखना है वनस्पती विज्यान का जनक कहा जाता है Theophrastus को क्या कहा जाता है वनस्पती विज्यान का जनक तो वनस्पती विज्ञान का जनक किन को कहा जाता है तो याद रखेगा थियो फ्रेस्टस को वनस्पती विज्ञान का जनक कहा जाता है ठीक है इसके अलावा आपको बताने सेवाल के अधिन को क्या कहा जाता है आप जानते हैं सेवाल के अधिन को क्या कहा जाता है तो बताए कवक के अधिन को माइकोलोजी कहा जाता है ठीक है सेवाल के अधिन को फाइकोलोजी कहा जाता है और कवक के अधिन को माइकोलोजी कहा जाता है याद रखेगा अब कुछ important सवाल लिखे जो आपके exam में generally पूछा जाता है जैसे आपसे पूछ सकता है सारकोलोजी ठीक है सारकोलोजी क्या होता है यह आपको पता है तो बताएंगे थोड़ा सा important सवाल है सारकोलोजी क्या होता है पता है सारकोलोजी क्या होता है पेसियों के अध्यन को कहा जाता है सारकोलोजी लिखते चलिएगा पेसियों का अध्यन कहलाता है सारकोलोजी तो सारकोलोजी क्या है पेसियों के अध्यन को सारकोलोजी कहा जाता है याद रखेगा अगर आपसे पूछे हीमेटोलोजी तो आप जानते हैं हीमेटोलोजी क्या होता है तो रुधिर एवं रुधिर रोगों का अध्यन हिमेटोलोजी कहलाता है याद रखेगा ऑस्टियोलोजी क्या होता है तो हड्यों के अध्यन को ऑस्टियोलोजी कहा जाता है तो कंकाल तंत्र का अध्यन या अस्थिविग्यान ऑस्टियोलोजी कहलाता है आसान है ऑस् कहा जाता है आपको पता है केंद्रक का अध्यन को कहा जाता है केंद्रक का अध्यन को कहा जाता है केंद्रक का अध्यन को क्या कहा जाता है याद रखेगा केंद्रक के अध्यन को कहा जाता है हिंदी में लिखते हैं केंद्रक का अध्यन को कहा जाता है हिंदी में लिखते हैं क अंतर स्रावी तंतर का अध्यन क्या कहलाता है तो याद रखना है एंडो क्रीनोलोजी एंडो क्राइनोलोजी बुलेंगे अच्छा रहेगा एंडो क्राइनोलोजी मतलब अंतर स्रावी तंतर का अध्यन ठीक है इसको आप याद रख लेजेगा ठीक है तो यहां से यह सब या रखना है इसके अलावा कुछ important सवाई taxonomy तो आप जानते हैं taxonomy मतलब क्या होता है तो जीवों के जातियों का नामांकरन इवं वर्गी करन यानि वर्गी की का अध्यन कहा जाता है taxonomy को याद रखेगा ठीक है इसके अलावा आप से पूछ सकता है आप से पूछ सकता है pathology क्या होता है तो आप जानते हैं रोगों की प्रिकृती रोगों की प्रिकृती लक्षन और कारणों का अध्यन क्या कहलाता है pathology कहलाता है याद रखेगा ठीक है इसके अलावा आप से पूछ सकता है entomology किसे कहा जाता है तो आप जानते है entomology बहुत पूछता यह सवाल तो कीट कीटों के अध्यन को कहा जाता है एंटो लॉजी याद रखेगा इंपोर्टेंट बनेगा हर पेटो लॉजी क्या होता है किसका अध्यन क्या जाता है तो याद रखना ये सवाल कि सरीश्रीपों का अध्यन क्या जाता है सरीश्रीप सरीश्रीप मतला हो गया रैप्टाइल तो सरीश्रीप और amphibian मतलब उभैचर सरीश्रिप और उभैचर का अध्यन क्या जाता है हर्पेटोलोजी के अंतरगर ठीक है तो याद रखेगा हर्पेटोलोजी क्या हो गया उभैचर और सरीश्रिपों का अध्यन हर्पेटोलोजी कहलाता है समझ में आ गया तो याद रखना है कि Reptiles और Amphibian का अधियन Herpetology कहलाता है या इसको Hindi में हम लोग बोलते हैं Sarisri Primigyan क्या बोलते हैं Harpetology मतलब Sarisri Primigyan याद रखेगा और Mythology मतलब क्या होता है पक्षियों का अधियन पक्षियों के अधियन को और Mythology कहा जाता है याद रखेगा अगर आप से पूछे anthropology ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है anthropology तो आपको answer करना है anthropology में किसका अध्यन क्या जाता है ठीक है थोड़ा से important है तो थोड़ा सा revision आपको करवा लेते हैं थोड़ा सा पैसेंस रखेगा मानवजाती के सांस्कृतिक विकास का अध्यन मानवजाती के सांस्कृतिक विकास का अध्यन क्या कहलाता है Anthropology ठीक है मानवजाती के सांस्कृतिक विकास का अध्यन Anthropology कहलाता है याद रखेगा ठीक है इसके अलावा आपसे पूछ सकता ओफियोलोजी ओफियोलोजी में किसका अध्यन होता है तो आप जानते हैं अगर सांप किसी विक्ति को काट ले तो वो क्या होगा ओफ हो जाएगा इसका मतलब ओफियोलोजी मतलब क्या सांप का अध्यन समझ मैं आफियोलोजी पुछेगा तो आफियोलोजी मतलब याद रखना है आफियोलोजी मतलब होता है सर्प विज्ञान ठीक है क्या होता है सर्प विज्ञान सापों के अध्यन को कहा जाता है आफियोलोजी ठीक है साप काट ले तो वेक्ति क्या होगा ओफ हो जाएगा इस गास का अध्यन, study of grasses, घास का अध्यन क्या कहलाता है, याद रखेगा, इसके अलावा बूच सकता है, algology, algology मतलब आप जानते हैं, सेवाल के अध्यन को algology कहा जाता है, ठीक है, याद रखेगा, अच्छा, bryology मतलब क्या होता है, आप जानते है, bryology मतलब क्या होता है, bryophyta क का ध्थियन याद रखे गो पता होगा याद रखे आप व्रिक्षों एवं जाडियों के अध्यन को क्या कहा जाता है तो याद रखेगा वरिक्षों एवं जाडियों के अध्यन को डेंडोलोजी कहा जाता है ठीक है वरिक्षों और जाडियों के अध्यन को क्या कहा जाता है डेंडोलोजी कहा जाता है याद रखेगा चलिए तो अगला सवाल हम लोग देख लेते हैं इस सवाल का अंसर क्या हो जाएगा option number B तो class को प्लीज आप लोग share करें आप सभी से request करते हैं support करें class को चेचक किस virus के कारण होता है अंसर करें chicken pox is caused by which virus तो चेचक किस virus के कारण होता है तो चेचक जो है virus के कारण होता है आप सभी जानते हैं तो चेचक किस virus के कारण होता है चेचक very cella virus के कारण होता है answer हो गया option number B चेचक very cella virus के कारण होता है याद रखेगा चेचक रोग संपुन सरीर को प्रभावित करता है और अगर किसी वेक्ति को चेचक हो जाए तो इसमें क्या होता है बहुत जादा बुखार होता है यहीं तेज बुखार होता है और साथ ही साथ सरीर पर लाल-लाल दाना आ जाता है तो याद रखेगा चेचक वेरिसेला वाइरस से होता है चेचक संपुर्ण सरीर को प्रभावि बिली वाइरस से होता है याद रखेंगे खसरा रोग किससे होता है मौप बिली वाइरस eher सो नहीं इतना सवाल आप याद रखेंगे जिए वैरस के द्वारा तो बहुत सारा बिमारी होता है आप जानती है जिसे आप पुछे वाइरस से कौन-कौन सा बिमारी होता है तो आप जानते हैं डेंगू फिवर किसे होता है तो वाइरस द्वारा होता है डेंगू फिवर किसे होता है तो डेंगू फिवर को हट्टी तोर उखार कहा जाता है और ड रपीज वाइरस के कारण होता है ट्रेकोमा वाइरस के कारण होता है ट्रेकोमा से सवाल पूशता है कि ट्रेकोमा जो है किस भाग को परभावित करता है तो ट्रेकोमा आँख को परभावित करता है याद रखिए रेबीज जो है रेबीज भी वाइरस के कारण होता है और important बनता है जिसे ट्रैकोमा किस भाग को प्रभावित करता है आंक है ना फिर पुझा है रैबीज किसको प्रभावित करता है तंत्रिका तंत्र को मेनेंजाइटिस किसको प्रभावित करता है तो मेनेंजाइटिस ब्रेन को प्रभावित करता है ठीक है और क्या होता है कभी-कभी उसका नाम भी पूछ सकता है जिसे हड़ी तोर बुखार किसे कहा जाता है तो आपको याद रखना होगा कि डेंगू फिबर को हड़ी तोर किस रोग के उपचार के लिए दी जाती है आंसर करेंगे किमोथेरेपी is given for the treatment of which disease तो आप जानते हैं किमोथेरेपी कैंसर रोग के उपचार के लिए दी जाती है याद रखेगा किमोथेरेपी कैंसर रोग के उपचार के लिए दी जाती है किमो थरेपी, कैंसर रोगी के लिए बहुत लाबदायक उप्चार है, याद रखेगा याद रखना है, एलेक्ट्रिक सौट लगा कर रोग ग्रस्त सेल को नस्ट करने का प्रयास किया जाता है किमो थरेपी के तहद ठीक है, कैंसर होता कैसे है, तो आप जानते हैं कि कोशिकाओं के ओनियंतरित विर्धी के कारण कैंसर होता है, ठीक है, ओनियंतरित, कोशिकाओं के ओनियंतरित ग्रोथ के कारण कैंसर होता है और किमो थरेपी प्रक्रिया के द्वारा कैंसर का उप्चार क्या जाता है, आंसर ओप्चन C, याद रखेगा, ठीक है चलिए तो अगला सवाल देखते हैं आंसर ओप्शन C अगला सवाल मगरमच के बच्चे को क्या कहा जाता है What is a baby crocodile called important सवाल है तो इस तरह का सवाल पूछता है exam में और हम लोग या तो छोड़के आते हैं या अगलती करके आते हैं important सवाल है मगरमच के बच्चे को क्या कहा जाता है तो बताएंगे मगरमच के बच्चे को क्या कहा जाता है तो मगरमच के बच्चे को hatchling कहा जाता है याद रखना है मगरमच के बच्चे को hatchling कहा जाता है answer हो गया option number D मगरमच के बच्चे को hatchling कहा जाता है और आप जानते हैं कि मगरमच जो है किस वर्ग में आता है तो मगरमच रेप्टीलिया के अंतरगत आता है है ना रेप्टाइल के अंतरगत आता है सरीस्रिप वर्ग में आता है याद रखना है मगरमच रेप्टाइल वर्ग का उधारन हो गया याद रखेगा और याद रखेगा ठीक है तो याद रखना है मगरमच के बच्चे को सांस लेते हैं तो सरीष्री पवरग के प्रानी चोई सांस लेती है सरिस्रिप वर्ग का जो प्राणी होगा ये सांस किसे लेता है आपसे पूछ सकता है तो आपको याद रखना है सरिस्रिप वर्ग के प्राणी फेफडों से सांस लेते हैं किसे सांस लेता है ये फेफडा से तो मगरमच किसे सांस लेगा लंग से सांस लेगा फेफडा से सांस समझ में आया, ये बहुत important सवाल है, फेफ़डों द्वारा सांस लेते हैं, याद रखेगा, फेफ़डों द्वारा स्वसन लेते हैं, रेप्टाइल, ठीक है, तो रेप्टिलिया जो होता है, चाहे पुछे छिपकली का, तो छिपकली किसे सांस लेगा, तो याद रखना है फ अगला सवाल हम लोग देख लें, आंसर हो गया option number D, अच्छा अगर आपसे पूछे संसार का सबसे जहरीला साप कौन सा है आपको पता है, संसार का सबसे जहरीला साप, पता है पता है संसार का सबसे जहरीला साप, संसार का सबसे जहरीला साप, तो समूदर में जो साप होता है ना वो काफी ज़्यादा जहरीला होता है जनरली समुद्र का साप जो होता है वो जहरीला ज़्यादा होता है संसार का सबसे जहरीला साप तो एक जगह ये भी सवाल पूछा गया था कि समुद्र का जो साप होता है वो पिर्थवी पे रहने वाला मतलब जमीन पे रहने वाले स साप के पिछा समुद्र का साप जो होता है वो थोड़ा ज्यादा जहरीला होता है यह चीज़ याद रखेगा संसार का सबसे जहरीला साप कौन सा है याद रखना है यह जहरीला साप है सबसे ज्यादा जहरीला है यह समुद्री साप है समुद्री साप जो होता है वो थोड़ा का साप है तो हाइड्रोफिस क्या है तो हाइड्रोफिस एक समुद्री साप है जो की संसार का सबसे जहरीला साप है ठीक है इस चीज को आप याद रखेगा आंसर ठीक है तो समझ में आ गया मगरमच के बच्चे को क्या कहा जाता है हैचलिंग option number D अगला सवाल जब मानव सरीर के तापमान में सरीर के सामाने तापमान से लगवग 5.4 Fahrenheit से 8 degree Fahrenheit की कमी होती है तो इस इस्थिति को किस रूप में जाना जाता है ठीक है तो अंजर पता है तो अंजर करेंगे जब मानव सरीर के तापमान में सरीर के सामाने तापमान से लगवग 5.4 डिगरी फारनहाइट से 8 डिगरी फारनहाइट की कमी होती है तो इस इस्तिती को क्या कहा जाता है याद रखना है हाईपर पाइरिक्सिया कहा जाता है जितना सवाल है बता रहे हैं सारा important है और आया हुआ सवाल है याद रखेगा ठीक है तो hyperpyrexia answer होगा option number D ठीक है याद रखना है जब मानव सरीर के तापमान में सरीर के सामने तापमान से लगवग 5.4 degree Fahrenheit से 8 degree Fahrenheit की कमी होती है तो इस इस्तिती को hyperpyrexia कहा जाता है ठीक है और आप जानती है कि मानव सरीर का स सामने तापमान 98.6 degree Fahrenheit या 37 degree Celsius या 310 Kelvin होता है ठीक है और आपको एक सवाल पता होगा कि अस्तंधारी जीव में सबसे अधिक तापमान किस जीव का होता है ठीक है तो आपको बता भी चुके हैं पहले तो आप बतेए कौन सा ऐसा जीव है जो अस्तंधारी में सबसे अधिक उस ठीक है अस्तंधारी में सबसे अधिक तापमान किसका होता है बगरी का होता है 49 degree Celsius याद रखेगा थीक है ठीक है समझ में आ गया तो answer क्या होगा option number D और यहाँ virus लिखा है तो virus से तो आप जानते हैं कौन कौन सा बिमारी होता है जैसे डेंगू फिबर जो है वाइरस के अगला सवाल है कौन से рोग के उचार में डायलेसिस किया जाता है ठीक है बताना है कौन से रोग के उपचार में डायलेसिस किया जाता है मतलब कुलमिला के डायलेसिस का उपयोग कहां किया जाता है एकदम आसान सवाल है तो आप सभी जानते हैं डायलेसिस का उपयोग कहां किया जाता है तो गुर्दे की खराबी के उपचार में डायलेसिस का इस्तमाल क्या जाता है गुर्दा मतलब क्या होता है तो गुर्दा की खराबी याद रखेगा गुर्दा की खराबी में डायलेसिस का उपयोग क्या जाता है ठीक है गुर्दे की खराबी अगर हो जाती है तो उसको ठीक करने के लिए dialysis का उपयोग क्या जाता है आप जानते हैं कि गुर्दे की खराबी की स्थिती में रक्त का ठीक डंग से साफ नहीं हो पाता है मतलब गुर्दा खराब हो जाए तो उससे बलड सही डंग से साफ नहीं हो पाएगा जिस कारण से रोगी के रक्त रुधिर में oxygen पहुंचने में गठिनाई होती है और सुध रक्त की कमी होने लगती है और इसी को दूर करने के लिए dialysis का उपयोग क्या जाता है ठीक है तो समझ में आगया गुर्दे की खराबी को ठीक करने के लिए dialysis का इस्तमाल क्या जाता है option number C आपका सही answer होगा ठीक है और गठिया बिमारी आप जानते है कि अगर uric acid सरीर में जादा हो जाता है बहुत जादा हो जाता है तो उस सित्वी में गठिया रोह जाता है joints में दर्द देना सुरू कर देता है बहुत खराब बिमारी है गठिया क्योंकि इसमें क्या होता है हडियों की जोड में मतलब बहुत जादा दर्द करता है ठीक है तो गठिया या arthritis बिमारी क्या होता है सरीर के हडियों की जोडों में दर्द होता है गठिया बिमारी में याद रखेगा इसको arthritis भी कहा जाता है ठीक है तो याद रखें और astigmatism देखें क्या होता है astigmatism आखों से संबंदित बिमारी है आप जानते ही है astigmatism मतलब और astigmatism को दूर करने के लिए astigmatism के बारे में भी पढ़ते है ठीक है तो astigmatism को दूर करने के लिए बेलना कार लेंस का इस्तमाल होता है याद रखेंगा astigmatism आखों से संबंदित बिमारी है और astigmatism को दूर करने के लिए बेलना कार लेंस का उपयोग किया जाता है ठीक है तो astigmatism को दूर करने के लिए बिलनाकार लेंस का उप्योग होता है याद रखेगा ठीक है तो आंसर क्या हो गया गुर्दे की खराबी को दूर करने के लिए अगला सवाल मानव सरीर में कंठ को क्या कहा जाता है अच्छा सवाल है अगर पता है अंसर तो करेंगे मानव सरीर में कंठ को क्या कहा जाता है तो मानव सरीर में कंठ को वाइस बॉक्स कहा जाता है मानव सरीर में कंठ को वाइस बॉक्स कहा जाता है answer option number C अगला सवाल A person with A B blood group A B रक्त वर्ग वाला वैक्ती option A A B और रक्त वर्ग वाले लोगों को रक्तदान कर सकता है option C सारवभूमिक रक्तदाता कहलाता है option B सारवभूमिक रक्तदाता कहलाता है option C किसी भी वर्ग से रक्त ले सकता है option D ना तो एक सारभोमिक प्राप्त करता है और नहीं एक सारभोमिक दाता है तो option ठीक से पढ़िए और अच्छा से answer कीजे कि क्या question कह रहा है तो question कह रहा है A B blood group वाला जो वैक्ती है ठीक है उसके बाद option दिया है इसमें से कौन सा statement सही होगा तो आप जानते हैं A B blood group वाला जो वैक्ती होता है उसको हम लोग क्या कहते है तो A B रक्त वर्ग वाला वैक्ती जो है वो सभी वर्ग से blood ले सकता है ले सकता है कि नहीं सब से ले सकता है तो answer क्या होगा option number C होगा आपका answer क्योंकि A B blood group वाले वैक्ती को जाता है सर्वग्राही इसका मतलब कि सभी से ब्लड ले सकता है तो can take blood from any class तो किसी भी वर्ग से रखत ले सकता है AB blood group वाला वैक्ती क्योंकि AB blood group वाला वैक्ती सर्वग्राही होता है याद रखेगा ठीक है और ओ ब्लड ग्रूप जो होता है वो negative blood group इसको हम लोग क्या कहते है universal donor कहते है तो आप जानती है वो blood group को क्या कहा जाता है याद रखना है वो blood group को universal donor कहा जाता है यहीं सरवदाता कहा जाता है सरवदाता कहा जाता है वो negative को याद रखेगा ठीक है तो इसको आप याद रखेगा अच्छा और एक सवाल रखेगा याद रखना है एक बलड गृgoneग्ड में क्या नहीं पाय जाता है पूछेगा तो याद रखना है AB blood group में antibody नहीं पाय जाता है याद रखेगा और दूसरा याद रखेगा O blood group तो O blood group में क्या नहीं पाय जाता है तो antigen नहीं पाय जाता है समझ मैं तो O blood group में अच्छे सा आप लिख लिजेगा यह परमानू का structure लग रहा है लेकिन आप याद रखेगा यह blood group का बात कर रहे हैं लोग ठीक है O blood group तो O blood group में क्या नहीं पाय जाता है तो याद रखेगा O blood group में antigen नहीं पाय जाता है ठीक है तो O blood group में antigen नहीं पाय जाता है और AB blood group में antibody नहीं पाय जाता है याद रखेगी ठीक है और आपको पता है एंटीजन में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है पूस्ता ये भी सवाल कि एंटीजन में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है एंटीजन में ग्लाइको प्रोटीन पाया जाता है एंटीजन में ग्लाइको प्रोटीन पाया जाता है テिन में गलाइको प्रोटीन पाया जाता है यार रखेगा テिन में गलाइको प्रोटीन पाया जाता है ठीक है चलि अगला सवाल देखते हैं आप सभी से फिर से रिक्वेस्ट करेगे प्लीज आप लोग ऐसे सुष्ट नहीं पड़िए प्लीZ क्लास को सपोर्ट किसे जो बच्चे क्लास को लाइक नहीं किये हैं एक बार लाइक कर दीजेगा अगला सवाल भुरून के मस्तिस्कों को नुपसान पहुँचाने वाला जिका वाइरस डैस द्वारा वहन होता है ठीक है तो मस्तिस्क को नुपसान पहुंचाता है जिका वाइरस आप जानते हैं तो आंसर करेंगे भुरून के मस्तिस्क को नुपसान पहुंचाने वाला जिका वाइरस का वहन कौन करता है तो आप जानते हैं जिका वाइरस मच्छड के कारण फैलता है मच्छडों के काटने से फैलता है तो याद रखेगा भुरून के मस्तिसको को नुपसान पहुंचाने वाला जीका वाइरस मच्छड की कारण फैलता है तो आपका आंसर हो गया option number A ठीक है तो आंसर क्या हो गया option number A याद रखेगा और आपको पता होगा WHO ने अपनी अस्थापना के बाद चौथी बार अपातकालिं इस्तिती की घोसना जीका वाइरस के कारण की थी तो जीका वाइरस भी बहुत खतरनाक है और इससे भी बहुत सारे जान गई थी जीका वाइरस के कारण तो जीका वाइरस बच्चे के मस्तिसको को विक्सित नहीं होने देता है याद रखेगा चिखे तो जिका वाइरस मच्छड के काटने से होता है याद रखेगे अब यहाँ पर कुछ important सवाल याद रखेगा डेंगू जो है किसके काटने से होता है तो डेंगू जो है मच्छड के काटने से होता है, सभी जानते हैं, तो डेंगू फीबर जो है मच्छड के काटने से होता है, हम आप से एक कोशन पूछे भी थे थोड़ा दर पहले, तो डेंगू फीबर किसके काटने से होता है, मच्छड के काटने से होता है, कौन सा मच्छर आप जानती है कि प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है ठीक है तो डेंगू फिबर को हड़ी तोर बुखार कहा जाता है डेंगू फिबर को हड़ी तोर बुखार कहा जाता है और डेंगू फिबर मादा, एडीस, एजेप्टाई, मच्छड के काटने से होता है याद रखेगा, डेंगो फिपर में प्लेटलेड की कमी हो जाती है, ठीक है? अगला सवाल, मानों सरीर में प्रोस्टेट एक डैस है, the prostate is a desk in the human body तो एकदम आसान सवाल पूछा है, मानों सरीर में प्रोस्टेट क्या है? तो आप सभी जानते हैं प्रोस्टेट क्या है तो याद रखना है मानव सरीर में प्रोस्टेट क्या है तो मानव सरीर में प्रोस्टेट एक ग्रंथी है याद रखेंगे तो आपका सही आंसर क्या होगा, option number B, माना उस सरीर में prostate एक ग्रंती है, यार रखेगा option number B, आपका सही आंसर होगा, ठीक है, आप जानते हैं कि ग्रंती जो होता है, वो दो परकार का होता है, एक अंतरस्रावी ग्रंती और एक बाहे, मतलब ऐसे ग्रंती जो होगा, वो तीन त रखा होता है, ठीक है, मतलब ग्रंती जनरली तीनत रखा होता है, एंडोक्राइन ग्रंट होता है, एक्जोक्राइन ग्रंट होता है, और मिक्स्ड ग्रंट होता है, मिक्स्ड ग्रंट मतलब मिस्रिद ग्रंती होता है, ठीक है, तो इसको भी आप लोग पढ़िएगा, तो य जाता है तथा जिनमें वाहिकाएं अनुपस्तित होता है उसे हम लोग अंतरस्रावी ग्रंथी कहते हैं ठीके या फिर अंतरस्रावी ग्रंथी को नलीका विहिन ग्रंथी भी कहा जाता है याद रखेगा जैसे प्यूस ग्रंथी पेरा थोयराइड ग्रंथी थोयराइड ग्रं ग्रंथियां एंजाइम को सरीर के विविन अंगों तक वाहिकाओं की सहायता से पहुचाते हैं इस कारण बाहे स्रावी ग्रंथी को नलिका युक्त ग्रंथी कहा जाता है जैसे लार ग्रंथी और पाचन ग्रंथी आपका बहिर स्रावी या एक्जोक्राइन ग्लेंड का उधा ठीखे समझ में आ गया तो इस सिर्वा आप याद रखेगा बहुत ज़्याधा एक्जाँने पूछता है कि अंतर श्रावी ग्रफे कुन्सी क्या रिलीज करता है औरode इंजाइन का स्राव होता है इंपोर्टेंट सवाल है पूछेगा एक्जाम में इन में से कौन सी ग्रंती हॉर्मोन का स्राव करती है तो याद रखेगा बहिर स्राविक रंती एंजाइम स्रावित करता है अंतर स्राविक रंती हॉर्मोन स्रावित करता है ठीक है चलिए तो isolated DNA, सबसे पहले DNA को अलग किन के द्वारा किया गया था, आपको बताना है ठीके? तो सबसे पहले DNA को अलग किया था Phadric Miature याद रखेगा सबसे पहले DNA को अलग किया था Phadric Miature ने ठीके? DNA की अधिकान समात्रा कहrils होती है? आप जानते DNA कहां पाया जाता है केंद्रक में तो केंद्रक में तो पाया ही जाता है तो केंद्रक के अलावा कहां पाया जाता है आपको पता है केंद्रक में पाया जाता है तो सबसे important सवाल DNA कहां पाया जाता है DNA केंदरक में पाया जाता है ठीक है तो यहां तो DNA पाया जाता है केंदरक में अच्छा बात है लेकिन आपसे पूछेगा इसके अलावा कहा पाया जाता है तो माइट्रो कॉंडिया में भी DNA पाया जाता है लेकिन माइट्रो कॉंडिया में कम पाया जाता है लेकिन पाया जाता है तो आपको याद तो करना ही होगा माइट्रो कॉंडिया में भी DNA पाया जाता है DNA ठीक है तो DNA का अधिकांस मात्रा कहां पाया जाता है DNA का अधिकांस मात्रा केंद्रक में पाया जाता है इसके अलावा DNA हरितलवक और माइट्रो कॉंडिया में भी पाया जाता है इसको आप अच्छे से लिख लिजेगा कि DNA हरितलवक और माइट्रो कॉंडिया में पाया जाता हम कोशिस करते हैं लिग देने का यहां पर यह important सवाल है आपसे पूस देगा कि DNA कहां पाया जाता है आपको याद रखना होगा कि DNA का अधिकांस मातरा जो है केंदरक में पाया जाता है इसके अलावा DNA हरितलवक और माइट्रो कॉंडिया में पाया जाता है याद रखेगा ठी जानते हैं कि DNA का डबल हेलिक्स मॉडल किस ने दिया था तो DNA का दूई कुंडिलित सरचना वार्टसन और क्रिक के द्वारा दिया गया तो याद रखेगा DNA का डबल हेलिक्स मॉडल वार्टसन और क्रिक ने दिया DNA का काम क्या होता है तो आप जानते है DNA क्या काम करता है तो DNA याद रखना है protein insulation को नियंतृत करता है याद रखेगा और DNA अनुवांसिक क्रियाओं का आधार है DNA अनुवांसिक क्रियाओं का आधार है DNA का इकाई क्या होता है तो आप जानते हैं कि DNA का इकाई जीन है DNA का इकाई क्या है तो DNA का इकाई जीन होता है याद रखेगा DNA अनुवांसिक क्रियाओं का आधार है DNA protein translation को नियंतृत करता है याद रखेगा DNA का double helix model किस ने दिया Watson और Crick ने दिया DNA में poly nucleotide होता है याद रखेंगे और DNA में 4 nitrogen छार होता है यह सवाल ज्यादा important है DNA में 4 nitrogen छार होता है कौन-कौन सा तो DNA में 4 nitrogen छार होता है है या उपस्तित होता है ठीक है तो DNA में 4 nitrogen छार कौन-कौन सा होता है आपको बताना है तो आप याद रखेगा एडिनीन ठीक है एडिनीन किसमे होता है डिने में होता है दूसरा याद रखे है गुवानीन गुवानीन किसमे होता है डिने में होता है थाइमीन किसमे होता है तो थाइमीन याद रखना है एडिनीन गुवानीन थाइमीन और साइटोसीन तो यह चार आपको याद रखना है है cytosin ठीक है cytosin तो पुछेगा DNA में कौन-कौन सा nitrogen base पाये जाता है तो DNA में चार परकार का nitrogen base पाये जाता है adenine, guanine, thymine और cytosin समझ मैं आया DNA में चार परकार का nitrogen base होता है adenine, guanine, thymine, cytosin या रखेगा तो आप सभी से humble request करेंगे, please आप लोग class को support करें, जो भी बच्चे class को like निकियें, please class को like कर दीजेगा, और share भी करें, अगला सवाल, एक मानव सरीर में अनेक्षिक मानस्पेसियां कहां होती है, तो आंजर करेंगे मानव सरीर में अनेक्षिक मानस्पेसियां कहां पाया जाता है important सवाल है, अनेक्षिक मानस्पेसियां कहां पाया जाती है, तो याद रखना है, मानव सरीर में अनेक्षिक मानस्पेसियां दिल में पाया जाता है, तो मानव सरीर में अनेक्षिक मानस्पेसियां दिल में पाया जाता है, आप जानते हैं कि क्रिया दो परकार का होता है, ठी आप नहीं होता है जिसे चलना है तो उसके लिए हमको मेहनत करना होगा बोलना है तो प्रयास करना होगा है ना तो चलना बोलना ये क्या होगा एक्षी क्रिया हो गया क्योंकि एक्षी क्रिया के लिए हमको प्रयत्न करना पड़ता है स्वता नहीं होता है दूसरा हो गया अनेक अनेक्षिक क्रिया हो गया, समझ मैं दिल का धड़कना तो अनेक्षिक क्रिया हो गया, मतलब हर्ट बीट करना अनेक्षिक क्रिया हो गया, तो यहां पर वही ही पुछा है कि अनेक्षिक क्रिया जो होता है तो उसमें अनेक्षिक मानस्पेसियां कहां पाई जाती है, तो अनेक विश्वास और प्रथाओं का एक संग्रह जिसका उद्देश से मानव आबादी की अनुवानसिक गुनवत्ता में सुधार लाना होता है यह किस अनुवानसिकी के छेतर को कहा जाता है तो आपका आंसर कीज़ेगा विश्वास और प्रथाओं का एक संग्रह जिसका उद्दे से मानव आबादी की अन्वानसिक गुनवत्ता में सुधार लाना होता है यह अन्वानसिकी के चेत्र यूजिनिक्स कहलाते हैं क्या कहलाते हैं यूजिनिक्स कहलाते हैं तो आंसर होगा यूजिनिक्स याद रखेगा चिक है तो विश्वास और पर्थाओं का एक संग्रत जिसका उत्य से मानव आबादी की अन्वानसिक गुनवत्ता में सुधार लाना होता है यह अन्वानसिकी के चेत्र यूजिनिक्स कहलाते हैं याद रखेंगे आंसर ओप्षन डी चिक है बाकी देखिए ओप्षन ए भी बहुत अच्छा है अन्वानसिक इंजिनिरिंग यानि जैनेटिक इंजिनिरिंग क्या होता है तो याद रखना है कि जैनेटिक इंजिनिरिं क्या जाता है और मानों के जो रोग होते हैं उसको दूर करने का मतलब कोई उपायक हो जाता है ठीक है तो ये चीज भी आप जानते हैं क्लोनिंग के द्वारा समान अस्तर के जीव का निर्मान क्या जाता है याद रखेगा और एक सवाल बनता है ऐसे करके कि आपसे पूछ सकता है कि कौन सा ऐसा भेड है जिसका जन्म क्लोनिंग के द्वारा हुआ था तो आप जानते हैं कि सरोपर्थम डोली याद रखेगा सरोपर्थम ठीक है डोली नामक भेड का जन्म ठीक है भेड का जन्म क्लोनिंग द्वारा हुआ था किसके द्वारा हुआ था क्लोनिंग द्वारा था इंपोर्टेंट सवाल है पूछेगा आपसे क्लोनिंग द्वारा हुआ था तो कौन सा भेड डोली भेड ठीक है तो याद रखना है सरोपर्थम डोली याद रखना है सरोपर्थम डोली नामक इंपोर्टेंट सवाल है इसलिए इसको आप याद रखेगा नाम याद रखना है आपको सरोपर्थम डोली नामक भेड का जन्म क्लोनिंग द्वारा हुआ थ तो इतना ही सवाल था आप सभी से humble request करेंगे प्लीज class अच्छा लगा हो तो please class को support किजेगा class को like और share अवस्थिक किजेगा साथ ही साथ आप सभी से request करेंगे किसी भी topic में doubt होगा तो आप लोग comment किजेगा और साथ ही साथ regular रहें क्योंकि जितना आप regular रहेंगे उतना आपका revision होगा और साथ ही साथ आपको नए सवाल सिखने भी मिलेंगे तो इससे आपको सुधार देखने को मिलेगा तो please आप लोग class को support कीजे और कोई भी दिक्कत होता है तो comment कीजेगा ठीक है तो मिलते हैं आप से गली class में आप सभी का तहें दिल से धन्यवाद करेंगे जै हिंड जै भारक जै बियसे धन्यवाद झाल कि hazard क्या जै उन्यवाद झाल झाल